Hello everyone, welcome back to my channel start with art. And आज की जो वीडियो है वो जामिया के ऊपर बेसिकली मैंने बनाई है। जैसे कि आप में से काफ़ी सारे लोग ये पूछ रहे थे कि दी जामिया में shading करनी होती है या नहीं होती है, तो, तो उस सवाल का जो जवाब है मैं आज इस वीडियो में दूंगी कि shading करनी होती है या नहीं करनी होती है, ठीक है। सो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड इससे पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मैंने जामिया के ऊपर एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने प्रॉपर ड्राइंग समझाई है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। सो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि shading करनी होती है या नहीं करनी होती है। तो एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी जामिया वाले जो हैं एग्ज़ाम पेपर कंडक्ट करते हैं, उनका कुछ भी फिक्स नहीं रहता है, मतलब थोड़ा बहुत चेंजेस वो लिटिल बिट चेंजेस करते रहते हैं। जैसे कि वो अप्लाइड में पॉजिटिव नेगेटिव या फिर वो जो उनके लेटरिंग वगैरह में नेगेटिव स्पेस पॉजिटिव स्पेस वो रहता है या लोगो डिज़ाइन रहता है, तो उसमें भी वो चेंजेस करते रहते हैं क्योंकि उसमें से भी वो कुछ भी दे देते हैं। तो हम गारंटी नहीं कह सकते कि लोगो डिज़ाइन ही आएगा या क्या आएगा। सिमिलरली जो figure drawing होती है इसमें भी वो कभी-कभी बोल देते हैं कि तुम्हें बिना shading के करना है काम, ठीक है, और कभी-कभी उसमें प्रॉपरली एग्जाम में मेंशन होता है कि आपको विद shading करना है, ठीक है। तो ये डाउट अपने दिमाग से हटा दो कि आपको सिर्फ ड्राइंग करके आनी है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ये लिखा है कि सिर्फ आपको ड्राइंग करनी है तब भी आपको थोड़ी बहुत shading करनी पड़ेगी, ठीक है। थोड़ी बहुत shading कैसे करते हैं वो मैं आज आपको बताऊंगी कि कितनी मैक्सिमम shading आपको करनी है अगर आप ये लिखा है कि आपको सिर्फ ड्राइंग करनी है, ठीक है। और अगर लिखा है कि विद shading कैसे करनी है तो उसका मैं कुछ पार्ट आज करके दिखाऊंगी कि आपको shading किस तरीके से करनी है, ठीक है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने shading के बेसिक्स ही बता रखे हैं जो मैं Still life videos मैंने बताया पहले बनाई हुई हैं, तो उसको अगर आपने देखा होगा तो आपको पता ही होगा कि मैं हमेशा shading करने के लिए किस पेंसिल से कहती हूँ, ठीक है। स्मूथ shading करने के लिए जो पेंसिल आपको यूज़ करनी होती है वो एच बी पेंसिल यूज़ करनी होती है, ठीक है। ये ये जो बात है मैं बहुत पहले से बोलती हुई आ रही हूँ कि आपको एच बी से स्टार्ट करना है। काफ़ी सारे लोग जो है मुझे अपना आर्ट वर्क भेजते हैं एंड एट बी सिक्स बी से यूज़ कर रखा होता है उन्होंने, जिसमें काफ़ी ज़्यादा हार्श जो है टोन्स दिख रही होती हैं एंड ब्लैकिश ब्लैकिश सा लग रहा होता है, कुछ भी प्रॉपरली मर्ज नहीं लग रहा होता है। बस वो जल्दी जल्दी करने के चक्कर में एट बी और सिक्स बी से करके भेज देते हैं। तो वो सब नहीं करना है अगर आपको स्मूथनेस चाहिए, ठीक है। जैसे आप लोग पूछते हो कि रियलिज्म, जो रियलिज्म हम कर सकते हैं क्या बिना स्ट्रोक्स के कर सकते हैं, तो आप कर सकते हो, लेकिन जो आप मर्ज करोगे, ठीक है, जो भी चीज़ आपने मर्ज करनी है वो आपको पेंसिल से ही करनी है, किसी भी टूल का यूज़ नहीं करना है, ना कोई ब्लेंडिंग स्टब, ना अपनी फिंगर्स का, ना कॉटन का, किसी चीज़ का यूज़ नहीं करना है। सिंपली पेंसिल से आपको जो है मर्ज करते हुए चलना है, मतलब पेंसिल से जो स्ट्रोक आप डाल रहे हो पेंसिल से ही करना है वो। तो सबसे बेस्ट तरीका होता है उसके लिए स्ट्रोक्स, कि स्ट्रोक्स से आप बहुत अच्छा मर्ज कर पाते हो। देखो मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा जूम करके कि किस तरीके से जो है मर्जिंग करनी होती है, ठीक है। तो देखो जैसे मैं यहाँ पर स्ट्रोक्स डाल लूँ तो आप लोग ऐसे ऐसे स्ट्रोक्स डालते हो, ठीक है, 45 डिग्री के ये स्ट्रोक्स हुए।
ये हो गए मेरे 45 डिग्री के स्ट्रोक्स। अब क्या है कि ये थोड़ा सा मर्ज नहीं है क्योंकि ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, साफ साफ पता चल रहा है। लेकिन अगर मुझे इसे मर्ज करना है तो मैं क्या करूँगी, दूसरी डायरेक्शन से जो है स्ट्रोक्स डालना स्टार्ट कर दूंगी। ये एक टेक्निक मैं आपको बता रही हूँ जो कि shading में बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है। अगर आज आपने ये सीख ली तो आप जो है shading में कभी भी मार नहीं खा सकते, ठीक है। सो इस टेक्निक को सीख लो मेरे से कि इसमें आपको क्या करना होता है, shading करते टाइम आपको किस चीज़ का ध्यान करना होता है। स्ट्रोक्स तो ये भी है, ठीक है, इस डायरेक्शन में जो आ, जो जा रहे हैं वो भी स्ट्रोक्स हैं, इस डायरेक्शन में जो जा रहे हैं वो भी स्ट्रोक्स हैं, इस डायरेक्शन में जो जा रहे हैं वो भी स्ट्रोक्स हैं। यानी कि स्ट्रोक्स जो हैं किसी भी डायरेक्शन से हो सकते हैं। आपका जो मेन मोटिव है, आपने जो काम करना है वो कैसा करना है, मर्ज्ड वर्क। तो अब मैं इधर से डाल रही हूँ, ठीक है। मुझे अभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं है कि अभी भी ये मर्ज्ड है, तो मैं क्या करूँगी, मैं तीसरी तरफ से स्ट्रोक्स डालूंगी, ठीक है। ये मैंने इधर से डाल दी, अब मैं इसको भी कंप्लीट कर देती हूँ। अब जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ठीक है, कि ये जो बीच में एरिया आया है इसमें मुझे ये नहीं पता चल रहा है कि मैंने किस डायरेक्शन से स्ट्रोक्स डाले हैं और ये प्रॉपरली मर्ज्ड है। तो अगर आपको मर्जिंग करनी है तो आपको इस तरीके से मर्जिंग करनी है, ठीक है, ऐसे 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 करके मर्जिंग नहीं करनी है, ये बहुत ही गलत तरीका होता है। इस तरीके से मर्जिंग नहीं करनी। जो जो मैंने अभी आपको बताया कि आपका अगर एक डायरेक्शन से सही, अ, सही से मर्जिंग नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, डायरेक्शन को चेंज करके उसी के ऊपर। और अगर आपको लाइट shading करनी है तो लाइट shading करने के लिए क्या करना है, जैसे लाइट shading करनी है तो क्लोज क्लोज स्ट्रोक्स लगाने हैं, क्योंकि अगर आप, आप इसके ऊपर shading करोगे तो ये डार्क होता चला जाएगा, ठीक है। तो अगर लाइट शेड करना है तो एक ही तरफ से स्ट्रोक्स रखने हैं और बहुत हल्के हल्के एच बी का यूज़ करके स्ट्रोक्स डालने हैं, ठीक। ये Still life के लिए भी एंड ये figure drawing के लिए, दोनों के लिए बेस्ट टिप है। और अगर आपको डार्क करना है तो आप जो है इसमें कितने भी डायरेक्शन से जो है, अ, स्ट्रोक्स डाल सकते हैं, तो वो और ज़्यादा डार्क होता जाएगा, डार्क भी होता जाएगा प्लस साथ में मर्ज्ड भी होता जाएगा। तो जैसे मैंने अभी इधर से डाले, अब मैं डालना चाहती हूँ ऊपर से नीचे तक, तो मैं ऊपर से भी डालूंगी, मैं साइड से भी डालूंगी, साइड से जो मैंने पहले डाले थे, ठीक है, मैं इधर से भी डालूंगी। तो क्या होगा कि मेरा हर एक तरफ से जो है मर्ज होता जाएगा, ठीक है।
एक तो ये तरीका है shading करने का, ठीक है। काफ़ी सारे बच्चे पूछते हैं कि दी हम क्रॉस हैचिंग कर सकते हैं क्या, मतलब Still life में या figure drawing में हम क्रॉस हैचिंग कर सकते हैं। देखो figure drawing में जो है क्रॉस हैचिंग जो है थोड़ा बहुत चल जाता है, लेकिन Still life में मत करके आना क्योंकि थोड़ा सा हार्ड प्रोसेस हो जाता है। Still life में जो है आप उतने अच्छे से नहीं कर पाओगे, तो बेटर है कि आप ये shading तरीका फॉलो करो जो मैं इस वीडियो में बता रही हूँ, ठीक है। एंड चलिए अब हम जो है स्टार्ट करते हैं इसको कि इसमें आपको कैसे shading करनी है। जैसे कि जिस जिस डायरेक्शन में जो आप जैसे हेयर्स हैं, अब हेयर की डायरेक्शन क्या होती है, जिस डायरेक्शन में दे रखा है उसी डायरेक्शन में शेड करो, ठीक। और अभी मैं सिर्फ एच बी से कर रही हूँ। एच बी से मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि ये स्मूथनेस आए, ठीक है। एच बी एक बार मारनी ज़रूरी है, एच बी से पूरा कर लो, उसके बाद जो है डार्क पेंसिल से आपको जो है काम करना है। तो मैंने ऐसे करके जो है shading कर ली एच बी से, ताकि मेरा जो ग्रेन्स हैं वो फिल हो जाए। मेरा मेन मोटिव है यहाँ पे ग्रेन्स को फिल करना, ठीक है। मैंने यहाँ पे ग्रेन्स फिल कर लिए। तो इस तरीके से जो है आ, सबसे फर्स्ट में आपको shading में पेंसिल जो है पेंसिल चलानी है बेसिकली। इसके बाद नेक्स्ट नेक में देखो, अगर आपसे आ, सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि सिर्फ ड्राइंग करनी है एंड shading नहीं करनी है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, पहले आपको एट भी लेनी है, ठीक है। जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कॉर्नर्स डार्क करने हैं वो तो करने होते हैं, लेकिन उसके अलावा जो आपको शेडोज़ निकालनी होती है, ठीक है, शेडोज़ निकालनी होती हैं, थोड़े बहुत हाईलाइट रखने होते हैं। एंड अगर कोई नीचे जैसे बेस लाइन में कोई अगर नीचे शेडो बन रही है वो निकालनी होती है, प्लस डार्क जो एरियाज होते हैं ना उनको आपने निकालना होता है, ठीक है। तो अगर हम वो निकालें तो देखिए, तो कुछ कुछ इस तरीके से जो है कहीं कहीं पे shading करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है इसमें, कम कम करनी है, तभी मैं आपको जो है ये करके दिखा रही हूँ।
इस तरीके से जो है कहीं कहीं पर shading करके आनी है, ठीक है। ये इससे क्या लगेगा कि आपने जो डार्क एरियाज हैं उनको भी निकाला है, प्लस आपने प्रॉपरली shading भी नहीं की है। तो पेंसिल के साथ ये करके आना है। एंड जैसे कि अगर आपके पास टाइम बचता है तो आप इसको जो है मर्ज कर सकते हैं एच बी के साथ, या फिर आप स्टार्टिंग में ही एच बी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने अभी एट बी यूज़ करके दिखाई आपको, तो इससे थोड़े से हार्ड ग्रेन्स आ रहे हैं, बट कोई नहीं, चल जाता है। बट ये छोटी शीट है इसलिए अभी ऐसा लग रहा है, लेकिन जब शीट का साइज़ इससे चार गुना ज़्यादा होगा, ठीक है, चार गुना ज़्यादा ही होगा ऑलमोस्ट, तो उसमें जो है ये चीज़ ज़्यादा नहीं लगेगी, ठीक है। बाकी हल्का हल्का इस तरह से जो है स्ट्रोक्स मार सकते हो। देखो ये फोल्ड्स वगैरह जो है आपको सामने देखना है कि फिगर किस तरीके से बैठा है, तो उसके हिसाब से आपको ये सब फोल्ड्स वगैरह डालने हैं। एंड उनको देखकर ही अगर आप लगाओगे तो आपकी जो, अ, Still life में जो shading है वो अच्छी निकलेगी, क्योंकि आपके सामने एक रेफरेंस है जिसमें से आपको देख के बनाना है। अभी मैं जो है खुद से ही बना रही हूँ, मैं कहीं से कोई, अ, जो है स्ट्रोक ये शे-, अ, shading के डेप्थ एरियाज वगैरह कुछ नहीं देख रही हूँ, तो इसीलिए जो है मैं अपनी तरफ से बना रही हूँ, बट आपके सामने होगा रेफरेंस तो आप ज़्यादा अच्छे से बना पाओगे, ठीक है। इस तरीके से जो है हल्की हल्की shading करके आनी है बस, एंड डार्क एरियाज को निकालना है। और देखो यहाँ पे जो है दोनों हाथ जाके मिल रहे हैं, तो ऑफ कोर्स यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा डार्क होने वाला है, तो यहाँ पर जो है डार्कनेस करनी है। ये जो मैंने shading का तरीका बताया था यहाँ पे, आई होप ये आपको समझ आया होगा। एंड ये जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अच्छा तरीका होता है shading करने का, जिसमें कि आपकी जो, अ, Still life है या आपकी figure drawing है वो मर्ज भी हो जाती है, प्लस आपको जो है किसी भी टूल का यूज़ नहीं करना पड़ता। जितने भी पोर्ट्रेट्स वगैरह में shading होती है वो इसी तरीके से होती है। उसमें अलग-अलग तरीके से जो है जो फ्री हैंड पोर्ट्रेट्स बनाए जाते हैं उसमें जो अलग-अलग तरीके से जगह से स्ट्रोक्स चलाए जाते हैं, तब जाके वो एरिया मर्ज होता है, ठीक है।
तो इतनी shading आपको करके आनी है, ठीक है। चाहे आपसे बोला जाए कि शेड नहीं करना है और shading करना है तो इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा बढ़ा देना, बस थोड़ा सा एक्स्ट्रा, यानी कि जैसे फेस में थोड़ा प्रॉपरली shading कर देना। मैं करके दिखा देती हूँ आपको। नेक वाला एरिया जो होता है हमेशा डार्कर होता है फेस के नीचे का, ठीक है, उसको डार्क करना है। ठीक है, ये मैंने अपने अकॉर्डिंगली shading इसमें कर दी है, मुझे प्रॉपर मेरे सामने कोई रेफरेंस नहीं है तो मैंने इसको अपने अकॉर्डिंग कर दिया हल्की हल्की। वो भी बेसिकली क्रॉस हैचिंग क्या होता है, ये स्ट्रोक्स वाली shading होती है, बस ये थोड़ी सी खुली होती है, ठीक है। इसमें जो हम टाइट स्ट्रोक्स लगाते हैं, ये shading का तरीका होता है। बाकी अगर हम क्रॉस हैचिंग करते हैं तो उसमें क्या करते हैं, हम थोड़ा सा दूर कर देते हैं स्ट्रोक्स को, ठीक है, और हर तरफ से जो है shading कर देते हैं। अब जैसे मैं नीचे वाले एरिया में आपको करके दिखाती हूँ, मान लो मुझे यहाँ पे करनी है तो मैं पहले ऐसे ऐसे स्ट्रोक्स डालूंगी, ठीक है। फिर मुझे यहाँ पे डेप्थ दिखानी है तो मैं यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रोक्स डालूंगी और उन्हें दूर दूर तक कम होते जाएंगे, ताकि मेरी जो डेप्थ है वो। और फिर देन यहाँ से मैं नेक्स्ट तीसरी डायरेक्शन से जो है स्ट्रोक से स्टार्ट कर दूंगी, देन नेक्स्ट फोर्थ डायरेक्शन से स्ट्रोक स्टार्ट कर दूंगी। तो देख सकते होगे कि यहाँ पे जो है डार्कनेस क्रिएट हो गई और ये एच बी से किया है मैंने। अगर मैं थोड़ा सा टू बी फोर बी से करूँगी तो और ज़्यादा डार्कनेस आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है। अगर मैं फोर बी वगैरह से स्ट्रोक्स डालूंगी तो कुछ इस तरह का रिजल्ट आएगा। तो देख सकते हो आप, ये तरीका भी है shading करने का एंड ये वाला तरीका जो मैंने बताए थे स्टार्टिंग में, उस तरीके से भी शेड कर सकते हो। बेसिकली आपको मस्ट दिखाना है, ठीक है, तो आप किसी भी तरीके से जो है shading कर सकते हो, बस वो अच्छा लगना चाहिए। एंड shading में एक चीज़ आपको ध्यान रखनी होती है कि shading वो लोग क्यों करवाते हैं कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लो लाइन ड्राइंग, ये लाइन ड्राइंग है, अब ये ऑब्जेक्ट है, ये थोड़ा सा रियलिस्टिक लग रहा है, ठीक है। shading इसीलिए करवाते हैं ना कि रियलिस्टिक सा लगन, लगने लग जाए वो चीज़। तो आपको क्या करना है, जो डार्केस्ट एरियाज होते हैं, जो डार्केस्ट एरियाज होते हैं उनको पकड़ना है सबसे पहले। डार्केस्ट एरियाज पे तो shading करनी ही करनी है, छोड़ना ही नहीं है। जैसे यहाँ पे हाथ के यहाँ पे क्या है कि अब दो हाथ मिल रहे हैं तो यहाँ पर जो है डार्क होगा ही होगा, तो इस चीज़ को पकड़ना है, ठीक है। डार्केस्ट एरियाज को जो है पकड़ना है। यहाँ पर जो है एक हाथ रखा है तो इसकी शेडो यहाँ पर होगी तो डेफिनेटली उस चीज़ को पकड़ना है। सो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है shading करते टाइम। एंड अगर आपको अभी भी कोई डाउट्स हैं कि shading किस तरीके से करनी है तो मैंने दो तरीके बता दिए हैं। एक क्रॉस हैचिंग वाला, क्रॉस हैचिंग में जो है यहाँ पर जो मैंने करके दिखाया था कि अलग-अलग तरीके से जो है आपको स्ट्रोक्स डालने हैं, बस वो थोड़े से दूर दूर होते हैं। और ये जो होता है मर्ज्ड वाला, जिसमें कि आपको पास पास स्ट्रोक्स डालने होते हैं। दोनों तरीकों में से आप कोई सा भी जो मेथड है वो अप्लाई कर सकते हैं। बस रिजल्ट आपका ये होना चाहिए कि जो आपने डार्केस्ट एरियाज दिखाए हैं वो निकल कर आने चाहिए, ठीक है। हमारा मेन मोटिव वही होता है कि हमें जो डार्केस्ट एरियाज है उन्हें निकालना है एंड shading जो है ऑटोमेटिकली अच्छी लगने लग जाती है। सो आई होप आपको ये समझ आया होगा। आज की वीडियो में इतना ही। पूरी वीडियो में अगर मैं ये कलर करने लगूँ, shading करने लगूंगी तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। बस जो मुझे समझाना था इस वीडियो के माध्यम से वो मैंने आपको समझा दिया है कि shading करने के लिए भी आ सकती है और नहीं भी करने के लिए आ सकती है। नहीं करनी है तो डार्केस्ट एरिया से वो पकड़ना है, करनी है तो थोड़ा बहुत उससे ज़्यादा कर देना, ज़्यादा रियलिस्टिक नहीं करना है क्योंकि इतना टाइम होता ही नहीं है, एक घंटे के अंदर आप नहीं कर पाओगे वैसे भी। सो मेजरली जो है आपको ड्राइंग पे ध्यान देना, ड्राइंग बेस्ट होनी चाहिए तो आपका सिलेक्शन ऐसे ही हो जाएगा, ठीक है। shading का जो मैंने आपको आज बताया है उसको फॉलो करना, इस तरह से शेड करके जो है मुझे आप इंस्टाग्राम पे अपना वर्क शेयर कर सकते हो। instagram id मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। एंड मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye. And video अच्छी लगी है, वैल्यूएबल लगी है तो इसको लाइक कर देना, एंड कुछ इन्फॉर्मेटिव लगी है कि किस तरीके से shading करनी है तो भी लाइक करना एंड कमेंट करके ज़रूर बताना नेक्स्ट वीडियोस पे, नेक्स्ट टॉपिक पे कौन-कौन सी वीडियोस आपको चाहिए।